सुप्रभात, गुड मॉर्निंग बेटा। How are you? कैसे हो आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। ओके, अच्छे हो ना आप लोग सभी? आज हम वापस से अपनी कक्षा दो में विषय हिंदी रिमझिम पाठ्य पुस्तक में पाठ दस मीठी सारंगी का अभ्यास करेंगे, पाठ वाचन करेंगे। ओके, ये पाठ हमने पहले छोड़ दिया था, जो लेसन हमने छोड़े थे ना, इससे पहले भी मैंने एक लेसन आपको कराया था छः पाठ छः, वो भी लेसन हमने छोड़ दिया था। तो ये पाठ केवल हम पाठ वाचन के लिए इनको कर रहे हैं, क्योंकि ये एग्ज़ाम में भी नहीं आएंगे और हम इसका पीडीएफ वगैरह भी नहीं करेंगे। ओके, केवल हम इसका पाठ वाचन करेंगे, केवल इसको रीडिंग ही करेंगे, केवल स्वाध्याय के लिए ही हम इसको पढ़ने के लिए ही हमने ये रखा है। ओके, तो मीठी सारंगी, सारंगी तो आप सब जानते हो, बहुत लोग जानते होंगे, बहुत नहीं जानते हैं ना। ये देखो, ये इसमें आपको दिख रही है ना, एक आदमी बैठा है और वो मीठी सी वो सारंगी उसने बजा रहा है, कुछ हाथ में ले रखा है। ओके, तो चलो हम देखते हैं इसमें पहला पैराग्राफ देखते हैं। एक गांव में एक सारंगी वाला आया, वह सारंगी बहुत अच्छी बजाता था। रात में जब उसने सारंगी बजाना शुरू किया तब गांव के बहुत से लोग इकट्ठे हो गए। सारंगी की मीठी आवाज़ और सारंगी वाले के बजाने की कला से गांव के लोग दंग रह गए। सब लोग कहने लगे, कैसी मीठी सारंगी है। ओके, तो अब क्या था कि एक गांव में, गांव तो सब लोग जानते हैं, गांव में एक सारंगी वाला आया और वो क्या था, जो सारंगी होती है ना बजाने की, बहुत लोग गिटार जैसा होता है पहले, आजकल सब गिटार चलते हैं, लेकिन पहले सारंगी चलती थी, गाँव में लोग बाग सारंगी बजाते थे, है ना। तो बहुत एक सारंगी वाला आया और वह सारंगी बहुत अच्छी बजाता था। रात में जब उसने सारंगी बजाना शुरू किया तब गांव के बहुत लोग इकट्ठे हो गए। इकट्ठे मतलब सब लोग वहाँ पे जमा हो गए। ओके, सारंगी की मीठी आवाज़ और सारंगी वाले के बजाने की कला से गांव के लोग दंग रह गए। मतलब एकदम आश्चर्यचकित नहीं रह जाते कि दंग रह गए भाई हम लोग कि कितना अच्छा, कितना अच्छा बजाते हैं। अपन कैसे कहते हैं ना कि ये कोई काम देख के एकदम दंग रह जाते हैं कि इतना अच्छा बजाया था। सब लोग कहने लगे कैसी मीठी सारंगी है। वो इतनी अच्छी सारंगी बजा रहा था कि गांव के सभी लोग बहुत खुश हो गए और मीठी मतलब उसकी मीठी सारंगी की आवाज़ सुन के, मतलब उसने इतनी मीठी बजाई कि गांव के लोग ही सभी एकदम खुश हो गए और उनको लगा कि देखो ये तो कितनी, सब लोग आश्चर्यचकित भी हो गए कि कितनी मीठी सारंगी है। मतलब वो सारंगी को मीठी समझ रहे थे कि देखो कितनी कैसी मीठी सारंगी है। अब आगे का पैराग्राफ देखते हैं।
ये नेक्स्ट पेज पे देखते हैं, फिफ्टी सेवन पेज नंबर पे। आगे, आहा, कितना आनंद आ रहा है। वही पास में बैठा हुआ भोला भी लोगों की ये बातें सुन रहा था। वह मन ही मन कहने लगा, इन लोगों को सारंगी बहुत मीठी लगी, लेकिन मेरा मुंह तो मीठा हुआ ही नहीं, ये सब झूठे हैं। अब क्या था कि उधर वहाँ एक भोला नाम का एक आदमी था, वो सब, वो भी बैठा हुआ था वहाँ पे, सब गांव वाले बैठे हुए थे, तो वहाँ भोला नाम का एक आदमी था, वो बैठा था। तो वो उसको, वो भी वो एकदम कहने लगा कि आहा कितना आनंद आ रहा है, मतलब कितना मज़ा आ रहा है ये सब देखने में। और ये मन ही मन वो अपने मन में ही सोचने लगा कि इन लोगों को तो सारंगी बहुत मीठी लगी। सब लोग ऐसा बोल रहे थे ना कि देखो सारंगी कितनी मीठी है, तो वो सोच रहा था कि देखो इनको तो सारंगी कितनी मीठी लगी और लेकिन मेरा तो मुंह मीठा ही नहीं हुआ, ये सब तो झूठे हैं। अब उसने सब लोग कह रहे थे ना मीठी सारंगी, अब मिठास वो वो वाली मीठा की कह रहा था जैसे अपन कोई चीज़ स्वीट खाते हैं, मीठा खाते हैं, तो वो सोच रहा था कि वो वाली मीठी। तो उसने सोचा कि ये सब तो बोल रहे हैं कि कितनी मीठी है, लेकिन मेरा मुंह तो मीठा ही नहीं हुआ, ये सब झूठे हैं। अब आगे देखते हैं, थोड़ी देर बाद उसने सोचा कि शायद सारंगी वाले के पास बैठने से मुंह मीठा हो जाए, इसलिए वह सारंगी वाले के पास जाकर बैठ गया। अब थोड़ी देर बाद उसने सोचा कि चल मैं जाता हूँ और ये सारंगी वाले के पास जाकर बैठ जाऊँ, अगर इसके पास बैठ जाऊँ तो शायद मेरा मुंह मीठा हो जाए, इसलिए वह कहाँ बैठ गया, सारंगी वाले के पास जाकर बैठ गया। क्योंकि उसको लग रहा था, क्योंकि सब लोग कह रहे थे ना कि देखो कितनी मीठी सारंगी है, उसकी जो सारंगी वाला सारंगी बजा रहा था, देख रहे हैं यहाँ चित्र में, हमने आगे चित्र में देखा कि आप भी टेक्स्ट बुक में देखो, आपने टेक्स्ट बुक खोल रखी है ना अपने पास, तो उसमें देखो कैसे वो एक सारंगी वाला सारंगी बजा रहा है और वो सब लोग गांव वाले कितना आनंद ले रहे हैं, सब लोग कितने खुश हो रहे हैं और ऐसे वाह वाह कर रहे हैं, ये देखो सारंगी कितनी अच्छी है। लेकिन वो सोचता है, वो जो एक भोला नाम का आदमी था वो भी वहाँ बैठा था और वो वो सोच रहा था मन ही मन कि इन लोगों को तो सारंगी कितनी अच्छी लग रही है, लेकिन मेरा तो मुंह मीठा ही नहीं हुआ, ये तो सब झूठ बोल रहे हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद क्या हुआ, उसने सोचा कि शायद सारंगी वाले के पास बैठने से मुंह मीठा हो जाए, इसलिए वह सारंगी वाले के पास जाकर बैठ गया। रात के तीन चार बज बजे जब सारंगी वाले ने गाना बजाना बंद कर दिया, रात के तीन चार बजे जब सारंगी वाले ने गाना बजाना बंद कर दिया, तब लोगों ने सारंगी वाले से कहा, महाराज आपकी सारंगी बहुत ही मीठी है, हमें बड़ा ही आनंद आया, दो चार दिन यहीं ठहरिए। अब रात के जब तीन चार बज गए, बजे जब रात भर वो बजा रहा था सारंगी वाला, तो सारंगी तो उसने जब रात के तीन चार बजे पूरी रात वो बजा रहा था, तो गाना बजाना उसने बंद कर दिया। तो सब लोगों ने सारंगी वाले से कहा कि महाराज आपकी सारंगी बहुत ही मीठी है, हमें बड़ा ही आनंद आया, मतलब हम बहुत खुश हुए, हमें बहुत अच्छा लगा, आप दो चार दिन यहीं ठहरिए, ऐसा उसको रोकने के लिए उन लोगों ने बोला। ये बातें सुन सु, बातें सुनकर भोला मन ही मन झुंझलाया और सोचने लगा, ये लोग जो लोग झूठ तो नहीं बोल सकते। झुंझलाया मत, मतलब एकदम गुस्से में बोलते हैं ना, अपन झुंझला जाते हैं गुस्से में। तो उसको ये बातें सुन रहा था वो, सब लोग उसको रोकने के लिए बोल रहे थे ना कि महाराज आप ये रुको यहाँ पे थोड़े दिन, आपकी मीठी सारंगी सुनकर तो हमको बहुत मज़ा आया और आप रुक जाओ यहाँ पे और तो, मतलब हमें बहुत आनंद आ रहा है, आप दो तीन दिन और ठहर जाओ। तो ऐसा उसने बोला। तो ये सब बातें सुनकर भोला मन ही मन झुंझलाया और सोचने लगा, ये लोग तो झूठ नहीं बोल सकते, सारंगी मीठी ज़रूर है, पर मुझे न जाने स्वाद क्यों नहीं आया। अब उसने सोचा मन ही मन कि भोला मन ही मन में झुंझला रहा था, उसको गुस्सा सी आ रही, झुंझलाहट जैसे एकदम उसको गुस्सा जैसा आ रहा था झुंझलाहट कि, और सोचने लगा कि ये लोग तो झूठ नहीं बोल सकते, मीठी ज़रूर होगी सारंगी, पर मुझे न जाने क्यों नहीं स्वाद आ रहा। अब वो मीठी सारंगी मीठी सारंगी कह रहे थे तो उनको लगा कि ये तो सारंगी मीठी है, लेकिन मुझे तो कोई स्वाद ही नहीं आ रहा इसका। तो उसने सोचा कि मीठी ज़रूर है, क्योंकि जब सब लोग कहने लगे मीठी सारंगी मीठी सारंगी, तो उसने सोचा कि मीठी सारंगी ज़रूर मीठी होगी, क्योंकि ये लोग तो सब झूठ नहीं बोल सकते और इसका स्वाद ज़रूर मुझे नहीं आ रहा है। इसका स्वाद मतलब कहते हैं ना, अपने अपन कोई चीज़ खाते हैं अपने को अच्छी लगती है तो अपन उसका स्वाद पता चलता है अपने को कि मुझे इसका स्वाद नहीं आ रहा है, लेकिन शायद मीठी ज़रूर होगी। अब आगे देखते हैं अपन आगे वाला पैराग्राफ। तब तब तक रात ज़्यादा हो गई थी, इस कारण लोग घर नहीं गए, वहीं चौपाल में सो गए। सारंगी वाले ने भी सारंगी पर खोली चढ़ाई और उसे अपने सिरहाने रख कर सो गया, पर भोला को चैन कहाँ था। जब लोग नींद में खर्राटे लेने लगे तब उसने चुपके से उठकर वह सारंगी उठा ली और ऊपर का खोल उतार कर उसे जीभ से चाटा। अब क्या था कि जब रात बहुत ज़्यादा हो गई थी तो बहुत देर हो गई, तो सब सब लोग तो अपने अपने घर चले गए। भाई आप लोग भी, अपन लोग भी कुछ मेला देखने या कुछ होता है तमाशा, खेल तमाशा ऐसा तो हम देखने जाते हैं, रात में होता है तो, लेकिन बाद में तो हम रात को अपने अपने घर चले जाते हैं ना सोने। तो ऐसे ही सब लोग गांव के अपने अपने घर चले गए सोने के लिए, वहीं चौपाल में सो गए। और कुछ लोग थे जो रात ज़्यादा हो गई थी इसलिए बहुत लोग चौपाल, जैसे गाँव में एक चौपाल जैसी होती है, एक जगह होती है उसको चौपाल बोलते हैं, जहाँ पे कोई भी समस्या होती है ना गांव की, तो लोग बाग वहाँ आकर सब मतलब निर्णय लेते हैं, सब बैठक करते हैं कि ये काम ऐसे होना चाहिए, जैसे मीटिंग जैसे कैसे बोलते हैं इंग्लिश में, ऐसे गाँवों में चौपाल होती है, वहाँ पे सब लोग इकट्ठे होते हैं, बड़े बुजुर्ग इकट्ठे होते हैं और सब बातें वहाँ पे विचार विमर्श करते हैं कि ये काम हमें करना है, ये नहीं करना है, ऐसा सा। तो गाँव में ऐसे चौपाल जैसी थी ना, तो वहाँ पे कुछ लोग जो बहुत, उनका बहुत रात हो गई थी और उनका घर बहुत दूर था, तो वो लोग वहीं चौपाल में ही सो गए।
सारंगी वाले ने भी क्या हुआ, उसने भी अपनी सारंगी को कहाँ रख दिया, सिराने पर रख दिया और सिराने रखकर वो वहीं पे सो गया। और जब सब लोग नींद में खर्राटे लेने लगे, बहुत लोग नहीं खर्राटे भरते हैं, आवाज़ आती है बड़े बड़े लोग, तो खर्राटे लेना मतलब बहुत गहरी नींद में जब सब लोग सो गए, तब उसने चुपके से वो सारंगी को उठा लिया और ऊपर का खोल उतार उतार कर उसे जीभ से चाटा। अब उसने क्या किया, सारंगी उसने भोला ने कि जब सब लोग बहुत गहरी नींद में खर्राटे लेना मतलब बहुत नींद गहरी नींद में सो गए, तो उसने क्या किया, खोल जो उसका सारंगी वाला ने तो सारंगी अपने सिरहाने रख ली थी, मतलब अपने सिर के पास, सिरहाने मतलब अपने सिर के पास, तो उसने सिरहाने रख दी थी, सिरहाने मतलब सिर के पास, तो अपने सिर के पास उसने उसको रख लिया था। तो वो जब उसने उठा ली और चुपके से उसने क्या किया, भोला ने उसको चैन कहा, मतलब उसको तो नींद ही नहीं आ रही थी, वो तो यही सोच रहा था कि मैं देखता हूँ कैसी मीठी है, कैसी मीठी है। इस तरह से वो सोच रहा था कि ज़रूर कोई मीठी, मतलब वो समझ रहा था कि जैसे कि अपन मीठी चीज़ खाते हैं, चीनी जैसे मीठी होती है ना, उससे सोचा कि ऐसी कोई मीठी है ये कि इसको हम चखेंगे तो ये मीठी लगेगी, इसका स्वाद मीठा लगेगा। तो उसने क्या किया, चुपके से उठा और सारंगी को उठा लिया और उसके ऊपर का जो खोल था, मतलब उसने कवर ढका हुआ था उसके ऊपर, तो उसको उतार कर उसे जीभ से चाटा और कुछ स्वाद नहीं। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट उसको स्वाद नहीं आया। अब उसने सारंगी को खूब हिलाया, उसके छेद को मुंह के पास लगाकर मुंह से उंडेला, पर सारंगी से एक भी मीठी बूंद नहीं निकली। वह लोगों की बेवकूफ़ी पर बहुत ही झुंझला झुंझलाया। अब उसने क्या था कि उसको चाटा तो उसको कोई स्वाद ही नहीं आया, तो वो कोई मीठी थोड़ी थी, वो तो लकड़ी की थी सारंगी, तो उसमें स्वाद थोड़ी होता है कोई। लेकिन उसने भी क्या किया, वापस खूब हिलाया उसको और उसको उसका जो छेद होता है, कौन होता है, उसको अपने मुंह के पास लगाकर मुंह से उंडेला। अब देखो आप नीचे चित्र में दिख रहा है ना हमको कि वो चित्र में कैसे उसको चाट रहा है, देखो जीभ से चाट रहा है ना वो, तो उसको कोई उसमें स्वाद नहीं आ रहा है, उसने उसको मुंह में लगा के उड़ेला, पर सारंगी पर सारंगी से एक भी मीठी बूंद नहीं निकली। अब उसमें से एक भी बूंद नहीं निकली। वह लोगों की बेवकूफ़ी पर बहुत ही झुंझुलाया। उसको सबकी बेवकूफ़ी, सब उसको बेवकूफ़ लग रहे थे, सब उसको पागल लग रहे थे और उसको बहुत गुस्सा आ रही थी। अब की बार उसने सारंगी को गांव से बाहर दूर ले जाकर फेंक दिया। वह लोगों की बेवकूफ़ी पर हंसता हुआ अपनी जगह पर आकर चुपचाप सो गया। अब क्या था कि वो लोगों की बेवकूफ़, वो सबको पागल समझ रहा था, सब लोग मीठी सारंगी मीठी सारंगी बोल रहे हैं, लेकिन सारंगी तो मीठी थोड़ी है, इसलिए उसको बहुत गुस्सा आ रही थी। उसने जब उसको चख के देखा तो उसमें कोई स्वाद ही नहीं आ रहा था, क्योंकि वो तो लकड़ी की बनी हुई थी। तो अब इस बार क्या हुआ, उसको बहुत लोगों के ऊपर बहुत गुस्सा आया और उसने सारंगी को गाँव से दूर ले जाकर फेंक दिया। और वह लोग, लोगों की जो बेवकूफ़ी थी, वो सोच रहा था बेवकूफ़ है लोग बाग, उस पर बहुत हंसता रहा और और जाकर बाद में उसने फेंक दिया उसको गाँव से बाहर सारंगी को और अपनी जगह पर आकर चुपचाप से सो गया। अब आगे देखते हैं बेटा। सवेरा होने पर जब सारंगी अपनी जगह पर नहीं मिली तो सब लोग और सारंगी वाला बड़े दुखी हुए। लोग कहने लगे, बड़ी मीठी सारंगी थी, पता नहीं कौन ले गया। भोला इस झूठ बात को ना सुन सका और गुस्से से बोला, क्या खाक मीठी थी, मैंने तो उसे अच्छी तरह चाटा था। अब क्या था, सुबह हुई तो जब सारंगी वाले, जब सारंगी वाला जगह सब लोग जगे तो अपनी जगह पर सारंगी नहीं थी, क्योंकि उसने रात को फेंक दी थी उठा के। तो जब सारंगी नहीं मिली तो सब लोग और सारंगी वाले, सारंगी वाला भी बेचारा दुखी हुआ और सारे जो लोग थे गाँव वाले वो सब सब भी बहुत दुखी हुए और उन्होंने वो सब बोल रहे थे कि कितनी मीठी सारंगी थी, पता नहीं इसको कौन ले गया। लेकिन उनकी जो बात थी ना उस पर, वो जो भोला था वो गुस्से से बोला, मतलब वो तो सहन नहीं कर पा रहा था उनकी झूठ को, उसको तो वो झूठा लग रहा था कि वो सोच रहा था कि तो खाक मीठी सारंगी थी, तो वो गुस्से से बोला, क्या खाक मीठी थी, मैंने तो उसे अच्छी तरह चाटा था। कि वो कह रहा था कि क्या खाक मीठी थी, मतलब किसने कहा कि वो मीठी थी, मैंने तो उसको चा, चाटा था, उसमें जरा भी मिठास नहीं थी। तुम सब लोग झूठे हो और बाबा जी की खुशामद करते हो। लोगों ने पूछा, पर सारंगी है कहाँ? उसने कहा, गाँव के बाहर बाहर पड़ी है। लोगों ने भोला की बेवकूफ़ी पर सिर पीट लिया। अब क्या था कि जब सब लोगों ने उसको पूछा, सब लोग कह रहे थे कि बहुत ही मीठी सारंगी थी, पता नहीं कहाँ चली गई, ऐसे सब लोग पूछ रहे थे, तो उसको उन सबकी बातों पर बहुत गुस्सा आ रहा था और वो बोला गुस्से में कि खाक मीठी थी, ऐसा बोला था कि खाक मीठी थी, मैंने तो उसे अच्छी तरह चाटा था, मतलब मैंने तो उसको चख के देखा था, उसमें बिल्कुल भी मिठास नहीं थी और तुम सब लोग झूठे हो और बाबा जी की खुशामद करते हो। उसने कहा कि मतलब तुम लोग उनकी खुशामद मतलब चापलूसी करते हो, तो आप लोग उसकी चापलूसी करते हो, वो तो खाक मीठी थी, जो बाबा आया है उसकी खुशामद कर रहे हो। ऐसे ही लोगों ने पूछा उस पर सारंगी है कहाँ? जब सब लोगों ने पूछा कि तुम बताओ तो सही सारंगी है कहाँ, तो उसने कहा कि गाँव के बाहर पड़ी है। लोगों ने भोला की बेवकूफ़ी पर सिर पीट लिया। अब सब लोग थे, उन्होंने उसकी जो पागलपन था भोला की और उस पर सिर पीट लिया। क्यों पीट लिया? क्योंकि सब लोग, वो तो लकड़ी की थी, लेकिन वो भोला भोला बेवकूफ़ था ना, वो सबको बेवकूफ़ समझ रहा समझ रहा था, लेकिन भोला खुद ही खुद ही बेवकूफ़ निकला, क्योंकि वो सारंगी को, सारंगी तो लकड़ी की थी, कोई मीठी थोड़ी होती है। वो सब लोग मीठी मीठी कह रहे थे, तो वो सोच रहा था कि सारंगी ज़रूर मीठी होगी।
तो उसको लगा कि मीठी थी तो उसने उसको चाखा भी और जब वो मीठी नहीं लगी तो क्यों नहीं लगी मीठी? क्योंकि वो लकड़ी की थी, इसलिए उसने बाहर फेंक दी। जब सब लोगों ने उसको पूछा तो सब लोगों ने उसने बताया कि मैं तो खाक मीठी थी, वो कोई मीठी नहीं थी, मैं तो उसको बाहर फेंक के आ गया, गाँव के बाहर मैंने उसको फेंक दिया। और सब लोगों ने उसकी बेवकूफ़ी पर बहुत ही सिर पीट लिया। ओके बेटा, अब हम इस पार्ट को, ये पार्ट हमने पार्ट इसका पार्ट मतलब अभ्यास कर लिया एक्सप्लेनेशन के साथ। आप लोग भी इसको अच्छे से रीड करना और अच्छे से पढ़ के देखना। आपने देखा ना ये कैसे चाट रहा है, ये सारंगी वाला है, दिख रहा है ना आपको इस पार्ट में? तो आप लोग भी इसको पढ़कर अभ्यास करना। केवल ये पार्ट पढ़ने के लिए हमने इसको पढ़ा है। ओके बेटा, आप लोग अपना ध्यान रखना, अपनी सेहत का ध्यान रखना। टेक केयर बेटा, thank you.